नहीं नहीं, हाँ हाँ मुझे पता है कि मैं यूट्यूब शूट कर रही हूँ, मैं रोटी नहीं खा रही, लेकिन किसी ने खूब कहा है, दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम। ये रोटी जो है ना, ये कमाल की चीज़ है, आपको और मेरे को सुबह ही घर से निकाल देती है काम करने के लिए। आज मैं टॉपिक लेकर आई हूँ रोटी। रोटी और आइंदा अपने बच्चे को जब भी रोटी दें तो अपनी मुट्ठी में लपेट कर दें। अगर आपके घर में मेड भी खाना बनाती है तो कोई बात नहीं, उसे भी समझाइए कि रोटी इस तरह से लपेट कर कस कर एक मुट्ठी से में अच्छे से बच्चे को दी जाए, परिवार एक रहे, अपनापन रहे, एकता रहे। रोटी कभी भी बीच में से तोड़ कर फाड़ कर नहीं खानी चाहिए, एक हाथ से रोटी खानी चाहिए। कोशिश कीजिए कि रोटी खाते वक्त उल्टा हाथ रोटी पे कभी भी ना लगे, लेकिन अगर आपको दोनों हाथों से खाना खाने की आदत है तो आप खा सकते हैं। अच्छे विचार हों आपके मन में जब आप खाना खाएं। खाना खाते वक्त अच्छा मेरे कुलीग ने ऐसा क्यों कह दिया था, अच्छा मैं उसे कल बदला लूँगा, अच्छा मेरी पड़ोसन ऐसा क्यों कह रही थी, पता नहीं मैं खा रही हूँ मैं मोटी ना हो जाऊँ, पता नहीं मेरी शुगर ना बढ़ जाए, ये तमाम तरह के विचार मन में रखकर कभी खाना ना खाएं। रोटी हमेशा चबा चबा कर खाएं। रोटी को कम से कम बत्तीस बार चबाएं, गिनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप गिनकर बत्तीस बार चबा कर रोटी खाते हैं तो आपको यकीन नहीं होगा कि आपका वज़न कम होता है। रोटी खाते वक्त हमेशा खुश रहें। रोटी खाते वक्त अल्लाह, खुदा, भगवान, ईश्वर, रब, जिसको आप मानते हैं, जीसस, उसको याद ज़रूर करें। अच्छे विचार रखने के साथ साथ हमेशा घर में आए हुए व्यक्ति को भोजन ज़रूर पूछे, रोटी ज़रूर पूछे, खाना ज़रूर पूछे, उससे कहें खाना खाने के लिए। पांच तरह का आटा मिलाकर रोटी खाएं। जैसे आटा हो गया, चने का आटा हो गया, उसमें थोड़ा सा केसर हो गया, उसमें थोड़ा सा सोया हो गया, आप पांच तरह के गेहूं के साथ साथ थोड़ा सा ज्वार हो गया, पांच तरह का खाना आटा मिलाकर जब रोटी बनती है उसमें थोड़ा सा आटा गूंदते वक्त नमक डालें तो परिवार के अंदर नमक बना रहता है, प्यार, अंडरस्टैंडिंग बनी रहती है। नमक डालकर ही खाना खाना, रोटी खाना बेहद शुभ और बढ़िया होता है। इसके साथ साथ आपको बताऊं, रोटी को कभी भी खुला ना रखें, ढक कर रखें। किसी ने कहा है रोटी आपकी जायदाद, आपकी बीवी, आपका परिवार हमेशा एक ढक्कन, एक पर्दे के अंदर होना चाहिए। रोटी खाते वक्त हमेशा ज़मीन पर बैठें या डाइनिंग टेबल पर भी बैठे तो जूते पहनकर कभी भी रोटी ना खाएं, ये अनिवार्य है। खाना बिस्तर पे तो बिल्कुल भी ना खाएं। रोटी पैरों में नहीं आनी चाहिए, इस बात का ध्यान दें। मेरे घर के ऊपर बहुत सारे फ्लोर्स हैं, मैं ग्राउंड फ्लोर पे रहती हूँ। लोग क्या करते हैं, चिड़ियों को रात की रोटी देना चाहते हैं, गिलहरी को रात की रोटी देना चाहते हैं, सोचते हैं बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, रोटी को लेते हैं और खिड़की से बाहर फेंक देते हैं। और मेरे घर के बाहर रोज़ सुबह जब भी मैं गाड़ी की तरफ जाती हूँ या बच्चे को स्कूल छोड़ने जाती हूँ तो मैं देखती हूँ रोटी पड़ी रहती है और वो मेरे बेटे के पैरों में या मेरे पैरों में आती है। आपने कोई महान काम नहीं किया, यकीन मानिए ऐसे लोग एक दिन रोटी के दाने दाने को तरसते हैं। ऐसे ही लोग कर्जे के अंदर दबते।